Atomy की तरफ से ये इन्फॉर्मेशन आप सभी Leaders को मिल चुकी होगी। ये आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि दो Leaders की आईडी को कंपनी ने ब्लॉक कर दिया है, क्योंकि वो Atomy कंपनी के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनके बाहर काम कर रहे थे। तो दोस्तों, अगर आप भी Atomy कंपनी का Promotion करते हैं, Social Media के ऊपर करते हैं, जैसे WhatsApp, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, LinkedIn जैसे Social Media प्लेटफॉर्म्स का आप यूज़ करते हैं, या फिर ऑफलाइन Promotion करते हैं जैसे ट्रेनिंग्स, मीटिंग्स, सेमिनार्स आप करते हैं, तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है। बहुत ही ज़रूरी video है दोस्तों, क्योंकि ये जो दो Leaders हैं ये रूल्स एंड रेगुलेशंस के बाहर काम कर रहे थे। क्योंकि जो व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप के ऊपर हर जो भी लीडर है, जो भी Atomy कंपनी में ज्वाइन है और आज Atomy कंपनी को प्रमोट कर रहा है, मान लिया सभी Leaders यूट्यूब वीडियोज नहीं बनाते होंगे, लेकिन व्हाट्सएप के ऊपर सभी Leaders प्रमोट करते हैं Atomy को। तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है मैं इस video में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहला जो पॉइंट है दोस्तों, Atomy का अपना ये जो लोगो है ये आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, इसको आपको यूज नहीं करना है किसी भी Promotion में, किसी भी मीटिंग में, किसी भी सेमिनार में, किसी भी Social Media अकाउंट के ऊपर आपको इस लोगो का यूज नहीं करना है। नेक्स्ट दोस्तों, ये जो फेसबुक पेज का जो अपना लोगो है, इस लोगो को भी आप कहीं भी यूज नहीं करेंगे। किसी भी Social Media प्लेटफॉर्म के ऊपर आप इस लोगो को यूज नहीं करेंगे। कुछ Leaders हैं जो फेसबुक पेज का ये जो लोगो है इसका स्क्रीनशॉट लेके इसके ऊपर अपना नाम और फ़ोन नंबर लिख के और प्रमोट कर रहे हैं व्हाट्सएप के ऊपर, तो उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। कंपनी को एक मिनट लगेगा आपकी आईडी निकालने में, क्योंकि फ़ोन नंबर और आपका नाम आपने कंपनी को पहले ही बता दिया है, वहाँ से आपको कंपनी को पता लग जाएगा। तो लोगो जो है वो कंपनी का किसी भी तरह से आपको यूज नहीं करना है। तीसरा पॉइंट है दोस्तों, Atomy के कंपनी के जो Social Media प्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ पर कंपनी कोई भी इंफॉर्मेशन डालती है, कोई भी video डालती है, तो उस video को आप डाउनलोड करके उसके ऊपर नाम और फ़ोन नंबर लिख के हम उसको प्रमोट करते हैं। ज़रूरी नहीं कि हम यूट्यूब वीडियोज ही बनाएंगे, आप व्हाट्सएप के ऊपर भी प्रमोट कर रहे हैं तो आपको वो नहीं करना है। किसी भी तरह की video Atomy कंपनी की, जो Atomy कंपनी के जो Social Media प्लेटफॉर्म है, जैसे यूट्यूब है, यूट्यूब से आप इंस्टॉल करके उसके ऊपर आप, आप अपना नाम और फ़ोन नंबर लिख के उसको प्रमोट नहीं करेंगे, उसका Promotion नहीं करेंगे। कंपनी ने इसके लिए स्पेशल कुछ दिन पहले कुछ लेटर जो इन्फॉर्मेशन भी दी थी हमें कि आपको जो वीडियोज़ हैं या फिर लोगो हैं, जो कंपनी के लोगो हैं, उनको आपको यूज़ नहीं करना है अपना नाम और फ़ोन नंबर लिख के। तो इस चीज़ का आप स्पेशल ध्यान रखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट पॉइंट बहुत ही ज़रूरी पॉइंट है दोस्तों, क्योंकि नेक्स्ट पॉइंट में मैं आपको बताने जा रहा हूँ व्हाट्सएप के ऊपर Promotion करते हुए आप किन चीज़ों का ध्यान रखेंगे। दोस्तों हो सकता है कुछ पॉइंट्स मेरे से रह जाएं, लेकिन फिर भी मुझे जो ज़रूरी लगा मैं पॉइंट्स अपनी तरफ से आपको बता रहा हूँ। तो अगर कुछ पॉइंट्स मेरे से मिस हो जाएं तो आप कमेंट्स में मुझे बता सकते हैं, अगली video में हम उनको डिस्कस कर लेंगे। तो दोस्तों बात कर रहे थे व्हाट्सएप के ऊपर। दोस्तों व्हाट्सएप के ऊपर जब भी हम Promotion करते हैं, जैसे हम पीपीटी भेजते हैं, हिंदी या इंग्लिश का मैसेज आता है, या फिर कोई भी पोस्टर हम बना के या फिर आया हुआ पोस्टर है कहीं से भी किसी भी ग्रुप में या फिर सीनियर लीडर ने भेजा है तो उसको हम फॉरवर्ड करते हैं।
तो किसी भी मैसेज में, पीपीटी में आप Atomy का लोगो यूज नहीं करेंगे और किसी भी मैसेज में जो Leaders मैसेज लिखते हैं हिंदी या इंग्लिश का, किसी भी मैसेज में आप अपना नाम लिख के नाम के साथ में आप Atomy founder member, Atomy representative, इस तरह की वर्डिंग आप यूज नहीं करेंगे। आपके द्वारा बनाए हुए किसी भी मैसेज को आप Atomy या atomy india के नाम से प्रमोट नहीं करेंगे। इसके लिए कंपनी आपके खिलाफ सख्त कार्रवाई कर सकती है। दोस्तों इस चीज़ का स्पेशल ध्यान रखें। व्हाट्सएप के ऊपर आप कुछ कुछ भी इंफॉर्मेशन होती है उसको आप जो है नीचे किसी भी लीडर का नाम लिखा हुआ होता है और नाम के साथ आप Atomy India founder member, Atomy founder member, Atomy representative, इस तरह की वर्डिंग्स यूज होती है, तो वो आप अब यूज नहीं करेंगे। पीपीटी अगर आप बना रहे हैं तो पीपीटी के अंदर भी आप लोगो यूज नहीं करेंगे। Atomy india की तरफ से कुछ इन्फॉर्मेशन है उसको लिख के, atomy india लिख के आप इन्फॉर्मेशन ऐड नहीं करेंगे। आप अपना नाम लिख सकते हैं या फिर अपना सिर्फ कॉन्टैक्ट नंबर लिख सकते हैं। Atomy या atomy india का नाम आप यूज नहीं करेंगे। तो इस चीज़ का स्पेशल ध्यान रखिए व्हाट्सएप के ऊपर। अगला पॉइंट दोस्तों, जब भी आप Atomy कोई video बना रहे हैं, कोई मीटिंग कर रहे हैं, सेमिनार कर रहे हैं, तो Atomy कंपनी का कंपैरिजन आप किसी भी अदर एमएलएम कंपनी के साथ नहीं करेंगे। इस चीज़ का स्पेशल ध्यान रखिए। आप मीटिंग सेमिनार कर रहे हैं उसकी रिकॉर्डिंग कर लेते हैं कुछ Leaders. अगर आप Social Media के ऊपर वीडियोस बनाते हैं, फेसबुक के ऊपर वीडियोस बनाते हैं, यूट्यूब के ऊपर वीडियोस वीडियोस बनाते हैं, तो Atomy कंपनी का कंपैरिजन आप किसी भी कंपनी अदर एमएलएम कंपनी के साथ नहीं करेंगे। इस चीज़ का स्पेशल ध्यान रखें। किसी भी अदर एमएलएम कंपनीज की बुराई आप नहीं करेंगे। इस चीज़ का तो आप स्पेशल ध्यान रखेंगे दोस्तों। Atomy कंपनी के बारे में अगर आप इंफॉर्मेशन दे रहे हैं अपनी टीम को या फिर कोई भी आप video बना रहे हैं उसमें आप कुछ इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, तो वहाँ पर आप किसी भी कंपनी की बुराई नहीं करेंगे। अदर कंपनी की, एमएलएम कंपनीज की, किसी भी कंपनी की बुराई आप नहीं करेंगे। इस चीज़ का स्पेशल ध्यान रखें दोस्तों। सख्त कार्रवाई हो सकती है किसी भी लीडर के ऊपर जो ऐसा करता हुआ पाया गया। अगला पॉइंट है दोस्तों, बहुत ही ज़रूरी पॉइंट, जैसा कि मैंने व्हाट्सएप में बताया था, अगर आप अपने Social Media अकाउंट पर Promotion के लिए कोई भी पोस्टर बना रहे हैं, कोई आ, कुछ भी डिटेल अगर आप लिख रहे हैं, तो आप अपने नाम के साथ Atomy फाउंडर मेंबर या Atomy रिप्रेजेंटेटिव नहीं लिखेंगे। कोई भी इंफॉर्मेशन आप दे रहे हैं atomy india के नाम से आप कोई इंफॉर्मेशन नहीं देंगे। इस चीज़ का स्पेशल ध्यान रखें। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों, बहुत सारे Leaders हैं, बहुत सारे। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों, हम सभी Leaders के पास जो Atomy प्रमोट करते हैं तो हमें फ़ोन कॉल्स ज़रूर आती हैं कि सर हमें Atomy ज्वाइन करनी है, हमें Atomy के बारे में कुछ बताइए। तो वहाँ पर आपकी कॉल रिकॉर्ड की जा सकती है और रिकॉर्ड हुई भी है। एक दो यूट्यूब चैनल्स ने जो है उसको डाला भी है कि ये Atomy के Leaders हैं, इनको पता ही नहीं है Atomy के बारे में। तो इस चीज़ का आप स्पेशल ध्यान रखेंगे। आपकी जो कॉल है उसको रिकॉर्ड किया जा सकता है। आप अपनी तरफ से किसी भी तरह की अफवाह नहीं फैलाएंगे, किसी भी तरह की इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे जो Atomy कंपनी ने नहीं दी है। एग्जाम्पल के साथ मैं आपको बताता हूँ, कुछ Leaders हैं जो Atomy की लॉन्च डेट बता देते हैं अपनी तरफ से कि उस डेट को कंपनी लॉन्च हो सकती है। इस तरह की अफवाह आप नहीं फैलाएंगे मार्केट में। प्रोडक्ट का प्राइस बता देते हैं कुछ Leaders, जो प्रोडक्ट है अभी प्रोडक्ट का प्राइस अवेलेबल ही नहीं है, कुछ प्रोडक्ट की सिर्फ एमआरपी अवेलेबल है, डीपी प्राइस अवेलेबल नहीं है। तो कुछ Leaders अपनी तरफ से प्रोडक्ट का जो प्राइस, जिस प्रोडक्ट का प्राइस अवेलेबल नहीं है वो भी प्राइस अपनी तरफ से बता देते हैं। तो इस चीज़ का आप स्पेशल ध्यान रखेंगे। Atomy कंपनी ने अभी किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस डिक्लेयर नहीं किया है, किसी भी तरह की लॉन्च डेट कंपनी ने डिक्लेयर नहीं की है। तो जो भी आप बोल रहे हैं, फ़ोन के ऊपर बोल रहे हैं, अपनी आप video बना रहे हैं, Social Media के ऊपर आप Promotion कर रहे हैं, तो इन ये जो चीज़ें हैं, ये जो पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स का आप स्पेशल ध्यान रखेंगे। जूम मीटिंग अगर आप कर रहे हैं, जूम मीटिंग को भी रिकॉर्ड किया जा सकता है। आप अपनी टीम की ट्रेनिंग कर रहे हैं, कुछ भी जूम मीटिंग का आप लिंक भेज रहे हैं तो उसके ऊपर आप Atomy India training meeting, Atomy training meeting, इस तरह की वर्डिंग यूज नहीं करेंगे। दोस्तों Atomy कंपनी अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस के लिए बहुत ही सख्त है। कंपनी नहीं चाहती कि कोई भी लीडर रूल्स एंड रेगुलेशंस के बाहर काम करे, Atomy कंपनी के बारे में अफवाह फैलाए, क्योंकि कंपनी का प्री लॉन्चिंग फेज चल रहा है। किसी भी कंपनी के लिए उसका प्री लॉन्चिंग फेज बहुत ही ज़रूरी होता है। तो इन पॉइंट्स का आप स्पेशल ध्यान रखेंगे दोस्तों। जहां भी आप Promotion कर रहे हैं, आप ऑनलाइन कर रहे हैं या ऑफलाइन कर रहे हैं, जूम मीटिंग आपकी ऑफलाइन Promotion में आता है, आती है। जूम मीटिंग आपकी ऑफलाइन Promotion में आती है दोस्तों, वो online promotion में नहीं आती है। Social media प्लेटफॉर्म पर या फिर ऑफलाइन Promotion अगर आप कर रहे हैं, मीटिंग्स और सेमिनार कर रहे हैं दोस्तों, तो आप स्पेशल ध्यान रखना ये जो पॉइंट्स हैं। फिर भी अगर कुछ पॉइंट रह गए हों तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। बाकी मैंने कोशिश की है कि यही ज़रूरी पॉइंट्स हैं और इन पॉइंट्स को मैं आपके साथ डिस्कस करूं। फिर भी दोस्तों कुछ ना कुछ पॉइंट्स रह सकते हैं, आप मुझे बता सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। और video कैसी लगी आप मुझे बताइए कमेंट्स में कि आपको video कैसी लगी, और अगला किस टॉपिक के ऊपर आप मुझसे video चाहते हैं कि Atomy के किस टॉपिक के ऊपर मैं video बनाऊं। तो दोस्तों इस video में इतना ही। दोस्तों video अगर आपको पसंद आई तो video को लाइक ज़रूर करें और video आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और इस video को अपनी टीम के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों, ताकि उनको भी पता लगे, उनके उनसे भी कोई गलती ना हो Atomy का Promotion करते हुए। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि Atomy से रिलेटेड वीडियोस मैं इस चैनल पर लेकर आता रहता हूं आप सभी के लिए। तो दोस्तों इस video में इतना ही। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।